akhilesh yadav हो या फिर डिम्पल यादव, कोई कसर नहीं बाकी रखते हैं ये भाजपा की सरकार पर हमला बोलने में, एनडीए पर हमला बोलने में, केंद्र सरकार पर निशाना साधने में। ऐसे में अपनी ही जेठानी डिम्पल और अपने जेठ जी akhilesh yadav के साथ पूरी समाजवादी पार्टी को ललकारते हुए, उकसाते हुए जंग के मैदान पर उतरकर aparna yadav ने भाजपा के प्रचार में काम करना शुरू कर दिया है। उत्तर प्रदेश में उपचुनाव को लेकर बीजेपी ने सूची जारी की उम्मीदवारों की और इसके तुरंत बाद aparna yadav ने लिया फैसला बीजेपी के हित में फिर से बयानबाजी करने का। जी हाँ, उन्होंने कहा, मैं सार्वजनिक मंच पर यह कहना चाहती हूँ कि आज अगर नेताजी होते, शायद अगर नेताजी होते तो वो pm modi की तारीफ जो करते थे अक्सर, वो एक दिन खुद कहते और शायद सच में सपा का विलय भाजपा में हो चुका होता। यानी कि समाजवादी पार्टी का भाजपा में गठबंधन की चाहत है aparna yadav की। अपर्णा ने नसीहत दी है जेठ और जेठानी को, सपा का भाजपा में वो विलय कराए, सपा को बीजेपी के खिलाफ नहीं बीजेपी के साथ होनी चाहिए। ये नसीहत समझिए, ये इच्छा समझिए aparna yadav की, जो सपा और भाजपा को एक होते हुए देखना चाहती हैं। ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि aparna yadav ने इस तरह के बयान से वाकई में एक नया ही सियासी हमला ही नहीं किया, बल्कि समाजवादी पार्टी के मुखिया akhilesh yadav को सोचने के लिए मजबूर भी कर दिया है। गौर हो कि इस बार लोकसभा चुनाव के दौरान aparna yadav को कोई भी सीट ना दिए जाने पर लोग सवाल खड़े करते नजर आए। क्या अपर्णा को और लंबी मेहनत करनी पड़ेगी बीजेपी में बड़े कद को हासिल करने के लिए? तो aparna yadav ने खुद समझ लिया है कि उन्हें थोड़ा और इंतजार करना पड़ेगा। next9news तृप्ति।